अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और इस टॉपिक पे बहुत ज़्यादा काम हो रहा है, ना सिर्फ पूरी दुनिया में बल्कि पाकिस्तान में। इसको हम कहते हैं technological pedagogical content knowledge framework, जिसको हम सिंपली TPACK के नाम से जानते हैं। सो TPACK है क्या, सबसे पहले हम ये स्टडी करते हैं। जो TPACK का मॉडल है या framework है, ये मिश्रा और कॉलर्स ने 2006 में इंट्रोड्यूस करवाया था और ये एक ऐसा framework है जिसके अंदर हमें ये पता चलता है किसी भी टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने के लिए ज़रूरी है कि आपको अपने सब्जेक्ट एरिया पे कमांड हासिल हो और उस सब्जेक्ट को पढ़ाने के बेहतरीन तरीके क्या हैं आपको ये भी पता हो, और उसके साथ फिर हम टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट करते हैं। जब हम अपना कंटेंट एरिया पे हमारी एक्सपर्टीज़ और जिस तरह पढ़ाने की मेथडोलॉजी है जिसको हम पैडागॉजी कहते हैं, आर्ट ऑफ टीचिंग, और टेक्नोलॉजी के ऊपर हमें कमांड होती है, तो हम बेहतरीन तरीके से इन तीनों चीज़ों को इंटीग्रेट कर सकते हैं और इंटीग्रेट करके हम स्टूडेंट की लर्निंग को सपोर्ट कर सकते हैं। हमारा कंटेंट नॉलेज, हमारी पेडागॉजिकल स्किल यानी टीचिंग स्किल्स और हमारी टेक्नोलॉजी स्टूडेंट को हेल्प आउट करती है कि वो बेहतरीन तरीके से कंटेंट अंडरस्टैंडिंग कर सकें और कॉम्प्रिहेंशन कर सकें और उसे एप्लीकेशन लेवल पे इस्तेमाल कर सकें। सो, जो टीचर्स हैं, आज जब हम TPACK की बात करते हैं तो इस framework के अंदर हमारे पास तीन इंपॉर्टेंट फीचर्स आते हैं और हम इन्हें कहते हैं कि साइजेबल डोमेन्स हैं जिसके ऊपर टीचर्स को काम करना है और TPACK इन्हीं तीन चीज़ों को फोकस करता है। पहला है आपका टेक्नोलॉजी नॉलेज, दूसरा इंस्ट्रक्शन नॉलेज जिसको हम पैडागॉजी कहते हैं, और आखिरी है आपका कंटेंट नॉलेज। और ये डिफरेंट तरीके से हम इसको आगे डिस्कस करेंगे कि ये क्या चीज़ें हैं। मिसाल के तौर पे हम TPACK को अब ज़रा अलग अलग करके देखते हैं कि सी के, पी के और टी के है क्या। सी के कंटेंट नॉलेज जो है बुनियादी तौर पे हर सब्जेक्ट का डिफरेंट होता है। अब जो हिस्ट्री के लिए टीचर को कंटेंट नॉलेज चाहिए वो मैथमेटिक्स के टीचर को नहीं चाहिए, उसको एक अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड कंटेंट नॉलेज चाहिए। तो जो एक्सपर्ट्स होते हैं अपनी फील्ड के, वो अपनी फील्ड का कंटेंट नॉलेज रखते हैं। उसकी नेचर ऑफ जो नॉलेज है डेफिनेटली वो डिफरेंट फील्ड्स में डिफरेंट ही होता है और वो हमें गाइड करता है कि इसकी कौन सी बेहतरीन स्ट्रेटजी होगी इंस्ट्रक्शन की। इसी तरीके से जब हम पैडागॉजिकल नॉलेज को अप्लाई करते हैं तो हम ये देखते हैं कि जो हमारे स्टूडेंट हैं, जो इनको हम सिखाने जा रहे हैं, अब कौन से वो बेहतरीन टीचिंग मेथड हैं, असेसमेंट मेथड हैं, टीचिंग स्ट्रैटेजीज़ हैं जिसके थ्रू ये सब्जेक्ट उन्हें बेहतरीन तरीके से सिखाया जा सकता है और इसमें उनकी स्किल्स, उनका नॉलेज, उनकी अंडरस्टैंडिंग बेहतर तरीके से इन्हांस की जा सकती है। इसको हम कहते हैं पैडागॉजिकल नॉलेज पीके। जब हम टेक्निकल नॉलेज का जिक्र करते हैं तो डेफिनेटली इसके अंदर ई बुक्स भी आती हैं, टेक्नोलॉजी की फ़ीचर्स भी आते हैं, ऐप्स भी आती हैं, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर की अंडरस्टैंडिंग भी आती है। और आगे ये क्या है हम अगले आने वाले लेसन्स में इसको और मज़ीद डिटेल में देखेंगे। TPACK framework के अंदर हमारे पास जो ऑप्टिमल जो चीज़ हमें इस्तेमाल करनी पड़ती है वो ये है कि हम टेक्नोलॉजी को इंस्ट्रक्शन के साथ इस्तेमाल कर रहे हैं।
हम अपनी इंस्ट्रक्शन को मजबूत करने के लिए, बेहतर करने के लिए, बच्चों को ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग लेवल उनका बेहतर करने के लिए किस तरीके से टेक्नोलॉजी को इंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल करते हैं, हार्डवेयर को, सॉफ्टवेयर को, एप्लीकेशंस को और लिटरेसी प्रैक्टिसेस को मिल के इस्तेमाल करना है ताकि जो है हमारा जो इम्पैक्ट है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का इफ़ेक्टिव भी हो सके और जो है ना सिर्फ इफ़ेक्टिव हो बल्कि एफिशिएंट भी हो सके। TPACK framework के अंदर ये तीनों चीज़ें टीचर्स मिल के उनको इसकी ट्रेनिंग दी जाती है, उनको सिखाया जाता है, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग की जाती है और फिर वो स्कूल्स में जाते हैं और इसको पढ़ा सकते हैं। सो TPACK बुनियादी तौर पर टीचर ट्रेनिंग का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है कि जब हम टीचर्स को ट्रेनिंग दे रहे होते हैं स्कूल्स में भेजने से पहले, तो इस framework के अंदर जब उनको ट्रेनिंग दी जाती है तो उनके तीनों एरियाज जो हैं उसको एड्रेस किया जाता है। अब आता है pedagogical content knowledge. Pedagogical content knowledge जो है ये एक और एक्रोनिम है। इसका मतलब क्या है? ये बताता है कि रिलेशनशिप क्या है आपका इंटरेक्शन बिटवीन पेडागॉजिकल प्रैक्टिसेस की और लर्निंग ऑब्जेक्टिव की। हम टीचर्स हैं और टीचर्स को आपको पता है कि करिकुलम में लर्निंग ऑब्जेक्टिव हमें ऑलरेडी करिकुलम के डॉक्यूमेंट के अंदर मौजूद होते हैं। तो आपका पेडागॉजिकल कंटेंट नॉलेज ये है कि आपको पता हो कि आपने किस ग्रेड को क्या लर्निंग ऑब्जेक्टिव है और आपने क्या अचीव करवाना है और फिर किस तरीके से अचीव करवाना है, कौन सा टीचिंग मेथड बेहतर होगा। आपका टेक्नोलॉजिकल कंटेंट नॉलेज बताता है कि रिलेशनशिप है और इंटरसेक्शन है बिटवीन टेक्नोलॉजी और लर्निंग ऑब्जेक्टिव का, कि वो लर्निंग ऑब्जेक्टिव जो करिकुलम में लिखे हुए हैं, जो आपके स्कूल में ग्रेड वाइज हैं, आपने ये देखना है कि इस क्लास के इस सब्जेक्ट के जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव हैं उन्हें टेक्नोलॉजी की कौन सी चीज़ें हैं जिसके साथ हम अगर पढ़ाएं तो बेहतर तरीके से सपोर्ट कर सकते हैं। आपका आ जाता है टेक्नोलॉजिकल पेडागॉजिकल नॉलेज जो बताता है कि इंटरेक्शन है टेक्नोलॉजिकल टूल्स और स्पेसिफिक पेडागॉजिकल प्रैक्टिसेस के दरमियान। आ, कुछ टूल्स ऐसे हैं जो हमारी पेडागॉजिकल जो प्रैक्टिसेस हैं, टीचिंग मेथड्स हैं, उसमें वो हमें हेल्प आउट करते हैं। उन्हें हम कैसे फाइंड आउट करें, उनको हम कैसे सीखें, ये हम देखेंगे। और TPACK का ओवरऑल मकसद ये है कि आपकी प्रोफेशनल जो कंटेंट नॉलेज है, आपकी जो प्रोफेशनल स्किल्स हैं और टेक्निकल स्किल्स हैं, इनको मिला दिया जाए ताकि एज अ टीचर आपको सपोर्ट किया जाए और साथ ही साथ आपके स्टूडेंट्स की लर्निंग को भी सपोर्ट किया जा सके।